इंटेलिजेंस बनाम आर्टिफिशियल एचआर यहाँ अपना हाथ उठाएँ। इस महामारी में किसे नौकरी की तलाश करनी पड़ी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता, कृत्रिम मानव संसाधन के विभिन्न प्लेटफार्मों पर अंतहीन परीक्षण किए? हाँ, एक सच्चाई है कि हम तकनीक से सीखते हैं। मशीन आदमी की जगह नहीं लेती, यह सही है। डैश दृष्टांत। एक सीईओ ने एक बार एक लक्ष्य पहचान सॉफ्टवेयर तैनात किया। अगले महीने उन्होंने रैंकिंग में अंतिम स्थान पर रहने वाले को खारिज करने के लिए मानव संसाधन प्रबंधक पर प्रकाश डाला। प्रबंधक इस्तीफे की बैठक में गया, लेकिन यह स्पष्ट कर दिया कि अगर वे आश्वस्त हो गई तो वे उसे निकाल नहीं देगी। कर्मचारी को वास्तविक कारण जाने बिना ही कर्मचारी कार्यालय के सामने एक कैंटीन में बात करने के लिए तैयार हो गया। प्रबंधक को जल्द ही उसे गोली मारने की गलती का यकीन हो गया। वे शुरू से ही वहां था और उसने कंपनी की शर्ट पूरी तरह से पहन ली थी। बैठक के अंत में उसने उसे खारिज कर दिया। क्या और अधिक पसंद है? वह गलती के बारे में आश्वस्त नहीं थी। डैश अगले दिन अगले दिन मानव संसाधन प्रबंधक सीईओ के पास आया और कहा, मैं छोड़ता हूँ। सीईओ बोले, लेकिन मैं तुम्हें नौकरी से नहीं निकालूंगा। मुझे समझाओ। उसने जवाब दिया, कल मैंने इस कंपनी के सबसे अच्छे कर्मचारी को निकाल दिया और आज मुझे पता चला कि हम उस पेशेवर के अनुरूप नहीं थे। एक मानव संसाधन प्रबंधक के रूप में मुझे विश्वास है कि यह कंपनी अपने कर्मचारियों के लिए पर्याप्त नहीं है, इसलिए मैं इस्तीफा देता हूं। डैश कहानी नैतिक प्रतियोगिता का ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रौद्योगिकी में निवेश करने का कोई फायदा नहीं है, अगर यह सबसे कीमती संपत्ति खो देता है। लोग, यदि आप एक सौ परसेंट ऑनलाइन हायर करते हैं तो कोई मानवीय हस्तक्षेप नहीं है और आपको विश्वास है कि भर्ती के अंत में सॉफ्टवेयर आपको एक सुपरमैन या वंडर वुमन प्रदान करेगा। आप बहुत गलत हैं। कई भावनात्मक रूप से बुद्धिमान पेशेवर जब ऑनलाइन टूल का सामना करते हैं तो जल्द ही बाहर हो जाते हैं। इसके बारे में खुश ना हो, वे एक प्राकृतिक प्रवृत्ति का पालन करते हैं। आपका मानव संसाधन जितना अधिक कृत्रिम होगा, आप उतना ही कम मानव को आकर्षित करेंगे। टिप बनो और मत बनाओ।